हाय दोस्तों, आपकी चुगली वाली चाची आ गई। चुगली वाली चाची आई है तो चुगली तो लाई होगी। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि आज चाची किसकी चुगली लाई है। चाची लाई है आप सबके फेवरेट यानी कि टीवी की नंबर वन बहू की चुगली। हाँ दोस्तों <clears throat> मैं बात कर रही हूँ आप सबके फेवरेट Anupama की, यानी कि Rupali Ganguly की। हाँ दोस्तों, Rupali Ganguly, Rupali Ganguly से डॉक्टर ने कह दिया था कि वो असल ज़िंदगी में कभी भी माँ नहीं बन सकती, कभी भी वो माँ नहीं बन पाएंगी। हाँ दोस्तों, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसा कब हुआ था। हाँ दोस्तों, तो Rupali Ganguly की शादी हुई थी, फिर वो दो तीन साल तक प्रेगनेंसी कन-, कंसीव नहीं कर पाई थी। तो फिर उन्होंने डॉक्टर से कंसल्ट किया और जब उन्होंने डॉक्टर से कंसल्ट किया तो डॉक्टर ने उन्हें बोल दिया कि रूपाली जी आप कभी भी माँ नहीं बन पाएंगी। और डॉक्टर ने उनकी जब रिपोर्टें देखी और उनसे ये कह दिया तो Rupali Ganguly उस समय यानी कि आपकी Anupama उस समय पूरी तरह से टूट गई थी। फिर वैसे भी दोस्तों <clears throat> आप जानते ही हैं कि Rupali Ganguly भगवान में बहुत ही विश्वास रखती हैं। वो कभी तो आपको महाकालेश्वर दर्शन करती हुई दिखाई देती हैं या फिर कभी गणपति बप्पा के चरणों में आशीर्वाद लेती दिखाई देती हैं। तो दोस्तों, Rupali Ganguly से जब डॉक्टर ने ये कहा कि रूपाली आप कभी भी माँ नहीं बन पाएंगी तो उनकी पूरी उम्मीद टूट गई थी। फिर रूपाली ने शरण ली माता रानी की। हाँ दोस्तों, और फिर रूपाली ने कहा कि रूपाली माता रानी को बहुत मानती हैं और उन्होंने माता रानी से प्रेयर की और तो Rupali Ganguly ने ली माता रानी की शरण। और दोस्तों, जब उन्होंने माता रानी से अर्जी लगाई कि वो भी माँ बन जाए तो फिर हुआ दोस्तों चमत्कार। हाँ दोस्तों, फिर हुआ चमत्कार और फिर Rupali Ganguly हो गई प्रेग्नेंट और उन्होंने, उन्होंने जन्म दिया एक प्यारे से बेटे को। हाँ दोस्तों, ये Rupali Ganguly ने खुद ने हमसे शेयर किया कि जब डॉक्टर ने उनसे कह दिया था असल लाइफ में कि Rupali Ganguly यानी कि जो आप सबकी Anupama है वो ज़िंदगी में कभी भी माँ नहीं बन पाएंगी, तो उनकी सारी उम्मीदें टूट गई थी। फिर उन्होंने माता रानी पर विश्वास रखा, उनसे अर्जी लगाई और माता रानी ने उनकी सुन ली और उनके घर हुआ एक प्यारे से बेटे का जन्म। हाँ दोस्तों, तो आपके फेवरेट सितारों के बारे में ऐसी ही खबरें जानने के लिए आप लोग हमारे चैनल को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो और कमेंट कर सकते हो। तब तक के लिए चाची चलती है, और भी तो खबरें लानी है। Bye bye.